हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में जानेंगे दोस्तों iv fluid क्या होते हैं और कितने तरह के होते हैं, इसके क्या यूजेस होते हैं और इसकी कितनी डोज पेशेंट को देना होती है, और जो iv fluid होते हैं उसके अंदर कौन सी दवाएं कॉम्बिनेशन में होती हैं, इसका क्या कॉम्पोजिशन होता है। और जानेंगे दोस्तों iv fluid की जो बोतल होती है वह कितने एमएल की क्वांटिटी में आती है। तो शुरू करते हैं आज की video. Please subscribe my YouTube channel and press the bell icon. अगर आप मेरे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन होते हैं तो मैं आपको इसकी पीडीएफ भी प्रोवाइड करा दूंगा। टेलीग्राम की लिंक चैनल की प्रोफाइल पर दी गई है, आप वहां जाकर विजिट कर सकते हैं। सबसे पहले जानते हैं आईवी का क्या मतलब होता है। यदि आपको यह नहीं पता होगा तो आप किसी पेशेंट को फ्लूइड नहीं लगा सकते। तो दोस्तों आईवी का मीन्स होता है इंट्रावीनस, वह फ्लूइड जो डायरेक्टली वेन के थ्रू लगाया जाता है तो उसे इंट्रावीनस फ्लूइड कहते हैं। मैंने ये इंग्लिश और हिंदी दोनों भाषाओं में दे रखा है। जो डायरेक्टली इंजेक्ट इन वेन, इसका मीन्स होता है दोस्तों iv fluid सीधे नस के अंदर लगाया जाता है। types of fluid की बात कर लेते हैं, ये कितने टाइप्स में आते हैं। तो सबसे पहला फ्लूइड है NS। NS जो होता है नॉर्मल सलाइन होता है। सेकेंड फ्लूइड होता है DNS। DNS का फुल फॉर्म होता है डेक्सट्रोज नॉर्मल सलाइन की फॉर्म में प्रेजेंट होता है। RL जो फ्लूइड होता है रिंगर लैक्टेट की फॉर्म में प्रेजेंट होता है। Mannitol Solution, Mannitol Solution की फॉर्म में भी फ्लूइड हमारा प्रेजेंट होता है। D five percent, D ten percent, D twenty five percent solution की फॉर्म में भी iv fluid प्रेजेंट होते हैं। सबसे पहले फ्लूइड की बात कर लेते हैं जिसे NS बोलते हैं। NS की फुल फॉर्म नॉर्मल सलाइन होती है। यदि इसके कंपोजिशन की अगर बात की जाए तो 0.9% NaCl होता है जिसे हम नमक बोलते हैं, और ये 100 ml की बोतल और 500 ml की बोतल में 0.9% NaCl होता है। नॉर्मल सलाइन की दो बोतल आती हैं, एक 100 ml और दूसरी 500 ml। इसके अंदर सोडियम क्लोराइड की 0.9% की मात्रा होती है। यूज़ ऑफ नॉर्मल सलाइन की बात कर लेते हैं। नॉर्मल सलाइन जो फ्लूइड होता है उसका उपयोग किस में किया जाता है? यदि किसी पेशेंट को dehydration होता है, बॉडी में पानी की कमी हो जाती है, तो उसके लिए ये फ्लूइड लगाया जाता है। सेकंड है डाइल्यूशन ऑफ इंजेक्शन। इंजेक्शन को डाइल्यूट करने में या मिक्स करने में इस फ्लूइड का यूज़ किया जाता है। थर्ड है वुंड वॉशिंग। घाव को साफ करने के लिए यदि किसी पेशेंट को घाव हो जाते हैं तो उसको साफ करने के लिए जो है इस फ्लूइड का यूज़ किया जाता है। मेंटेन वाटर बैलेंस, यदि किसी पेशेंट की बॉडी में वाटर बैलेंस इम्बैलेंस हो जाता है तो उसको बैलेंस करने के लिए इस फ्लूइड का यूज़ किया जाता है, जिससे कि वाटर की मात्रा जो होती है मेंटेन हो जाती है। DNS fluid की बात कर लेते हैं। DNS का full form dextrose normal saline होता है। कंपोजिशन की अगर बात की जाए तो इसमें क्या पाया जाता है?
इसमें 0.9 परसेंट एन होता है, 5 ग्राम डेक्सट्रोज होता है। ये 500 ml की बोतल आती है। यूजेस की अगर बात की जाए तो इसका उपयोग किस कंडीशन में किया जाता है। यदि किसी पेशेंट को dehydration होता है, बॉडी में पानी की कमी हो जाती है तो उसमें यूज़ कर सकते हैं। यदि किसी पेशेंट को हाइपरटेंशन होता है, ब्लड प्रेशर ज़्यादा हो गया तो उस कंडीशन में भी इसका यूज़ कर सकते हैं। To treat insulin shock, insulin shock के ट्रीटमेंट में भी इसका यूज़ कर सकते हैं। In accidental condition, accidental condition में भी इसका यूज़ किया जाता है, क्योंकि एक्सीडेंट वाले पेशेंट के बॉडी में फ्लूइड की मात्रा कम हो जाती है तो उसको बढ़ाने के लिए इसका यूज़ कर सकते हैं। डोज ऑफ DNS की बात कर लेते हैं। डेक्सट्रोज नॉर्मल सलाइन जो फ्लूइड होता है उसकी मात्रा पेशेंट में कितनी दी जाती है। Quantity of dextrose normal saline is depend upon patient condition and disease. Dextrose normal saline की मात्रा मरीज की कंडीशन और डिजीज़ पर निर्भर करती है कि कितना फ्लूइड हमें देना होता है। ये फ्लूइड 2500 ml से लेकर 3000 ml 24 घंटे में दिया जा सकता है। Not used in diabetic patient, diabetic patient में इस फ्लूइड का यूज़ नहीं किया जाता है क्योंकि डायबिटीज़ वाले पेशेंट में शुगर की बीमारी होती है तो उसमें इसका यूज़ नहीं करना होता है। आर एल फ्लूइड की बात कर लेते हैं। आर एल की फुल फॉर्म रिंगर्स लैक्टेट होता है। ये फ्लूइड 500 ml की क्वांटिटी में आता है। कंपोजिशन की अगर बात की जाए तो ईच 100 ml में ये सारी चीज़ें होती हैं। लैक्टिक एसिड 0.24 ml होता है, सोडियम हाइड्रोक्साइड 0.115 ग्राम होता है, सोडियम क्लोराइड 0.60 ग्राम होता है, पोटेशियम क्लोराइड 0.04 ग्राम होता है, कैल्शियम क्लोराइड 0.027 ग्राम होता है, बाकी वाटर फॉर इंजेक्शन QS होता है। आरएल फ्लूइड के कंपोजिशन के बारे में मैंने पीछे बताया हुआ है। Sodium chloride, potassium, calcium and lactate कितनी क्वांटिटी में इस फ्लूइड के अंदर पाया जाता है। अब बात कर लेते हैं इसकी डोज के बारे में, ये कितनी मात्रा में पेशेंट को दिया जाता है। Dose of RL depend on patient condition and disease. जो आरएल की डोज होती है वह पेशेंट की कंडीशन और डिजीज पर निर्भर करता है कि पेशेंट की कंडीशन कैसी है। 500 ml से लेकर 1000 ml 24 घंटे में पेशेंट को दिया जा सकता है पेशेंट की कंडीशन के अकॉर्डिंग। यूज ऑफ आरएल की बात कर लेते हैं। आरएल जो फ्लूइड होता है उसका यूज किस कंडीशन में किया जाता है और कौन से पेशेंट में दिया जाता है। यदि किसी पेशेंट में dehydration की प्रॉब्लम हो जाती है, बॉडी के अंदर पानी की कमी हो जाती है तो उसमें यूज़ कर सकते हैं। इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस, यदि किसी पेशेंट की बॉडी में इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस हो जाते हैं तो उसको बैलेंस करने के लिए या मेंटेन करने के लिए इस फ्लूइड का यूज़ कर सकते हैं। ड्यूरिंग द सर्जरी, सर्जरी के समय भी इस फ्लूइड का यूज़ किया जाता है। हाइपोटेंशन, हाइपोटेंशन मीन्स यदि किसी का ब्लड प्रेशर कम होता है तो उसको बढ़ाने के लिए इस फ्लूइड का यूज़ कर सकते हैं। बर्निंग कंडीशन, यदि कोई पेशेंट जल जाता है तो उस कंडीशन में जो है इस फ्लूइड का यूज़ कर सकते हैं। यदि किसी पेशेंट में न्यूट्रिएंट्स की कमी हो जाती है तो उस कंडीशन में इस फ्लूइड का यूज़ कर सकते हैं। सूटेबल फॉर डायबिटिक पेशेंट, यदि किसी पेशेंट को डायबिटीज़ की प्रॉब्लम होती है तो उस पेशेंट में ये फ्लूइड आसानी से दे सकते हैं।
Dextrose fluid की बात कर लेते हैं, ये तीन टाइप्स के होते हैं, डी फाइव, डी टेन और डी ट्वेंटी फाइव। डी फाइव जो होता है फ्लूइड पाँच सौ एम एल की क्वांटिटी में आता है। ईच हंड्रेड एम एल कंटेन्स, प्रत्येक हंड्रेड एम एल में पाँच ग्राम डेक्सट्रोज और वाटर फॉर इंजेक्शन क्यू एस होता है। डी टेन पाँच सौ एम एल की क्वांटिटी में आता है। ईच हंड्रेड एम एल कंटेन्स, प्रत्येक हंड्रेड एम एल में दस ग्राम डेक्सट्रोज और बाकी वाटर फॉर इंजेक्शन क्यू एस होता है। डी ट्वेंटी फाइव फ्लूइड की बात कर लेते हैं, ये हंड्रेड एम एल की क्वांटिटी में आता है। ईच हंड्रेड एम एल कंटेन्स, प्रत्येक हंड्रेड एम एल में पच्चीस ग्राम डेक्सट्रोज, बाकी वाटर फॉर इंजेक्शन क्यू एस होता है। Use of D five, D ten, D twenty five fluid की बात कर लेते हैं, इसका उपयोग किस कंडीशन में किया जाता है, तो इसका यूज फ्लूइड रिप्लेसमेंट में कर सकते हैं। Caloric supply to body, body को एनर्जी प्रोवाइड कराने के लिए यूज़ कर सकते हैं। यूज्ड इन हाइपरनेट्रेमिक पेशेंट, यदि किसी पेशेंट में सोडियम का लेवल बढ़ गया है तो उस कंडीशन में इसका यूज़ कर सकते हैं। हाइपोग्लाइसीमिया में यूज़ कर सकते हैं। यदि किसी पेशेंट में शुगर का लेवल बहुत ज़्यादा डाउन हो गया है तो उस कंडीशन में इसका यूज़ कर सकते हैं उसको बढ़ाने के लिए। यदि कोई पेशेंट शॉक में चला गया है तो उसके ट्रीटमेंट में यूज़ कर सकते हैं। dehydration में यूज़ कर सकते हैं। यदि किसी पेशेंट की बॉडी में पानी की कमी हो गई है तो उसमें इस फ्लूइड का यूज़ किया जाता है। डोज ऑफ डी फाइव फ्लूइड की बात कर लेते हैं। डी फाइव जो फ्लूइड होता है वो पेशेंट को कितना दिया जाता है, तो एक हज़ार एम एल से लेकर दो हज़ार एम एल की क्वांटिटी में चौबीस घंटे में ये फ्लूइड पेशेंट को दिया जा सकता है। डोज ऑफ डी टेन की बात कर लेते हैं, पाँच सौ एम एल चौबीस घंटे में पेशेंट को दिया जा सकता है जरूरत पड़ने पर। अब बात कर लेते हैं dose of D twenty five fluid की, ये हंड्रेड एम एल की क्वांटिटी में आता है। यदि किसी पेशेंट का ग्लूकोज लेवल बहुत ही ज़्यादा लो हो गया हो तब इसका यूज़ किया जाता है, जिसे हाइपोग्लाइसीमिया कहते हैं, और शॉक की कंडीशन में यूज़ किया जाता है यदि कोई पेशेंट शॉक में चला जाता है। Mannitol Solution की बात कर लेते हैं। मैनिटोल जो सोल्यूशन होता है वो हंड्रेड एम एल की क्वांटिटी में आता है। कंपोजिशन की अगर बात की जाए तो इसमें क्या पाया जाता है, 20 ग्राम मैनिटोल इन 100 एम एल, 100 एम एल में 20 ग्राम मैनिटोल पाया जाता है। यूजेस की अगर बात की जाए तो इसका उपयोग किस कंडीशन में किया जाता है और कौन से पेशेंट में यह दिया जाता है। It is diuretic solution, so it is increase the volume of urine. ये एक डायूरेटिक सोल्यूशन होता है जो यूरिन की वॉल्यूम को इंक्रीज कर देता है।